हेलो गाइस, लास्ट टाइम पर मैंने बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आप लोगों को एसी फंडामेंटल्स का पढ़ाया हुआ था, जिसमें मैंने पावर्स के बारे में बताया था कि तीन तरह की पावर्स होती हैं। एक तो एक्टिव पावर होती है, एक रिएक्टिव पावर होती है और एक एपरेंट पावर होती है। और उसके रिगार्डिंग जो भी चीज़ें थी वो मैंने एक्सप्लेन किया हुआ था। अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा हुआ है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो प्लीज़ उसको पहले देखिए और उसके बाद इस वीडियो पर आइए ताकि आपकी बेसिक कंसेप्ट जितने भी हों वो सारे के सारे क्लियर हो जाएं। ठीक है, यहाँ पर हम लोग को जो स्टडी करना है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, power factor. What is the meaning of power factor. लेकिन power factor को समझने से पहले हम थोड़ा सा फेज़र डायग्राम्स का जो बेसिक है उसका नॉलेज ज़रूरी है, क्योंकि अगर ये phasor diagram का बेसिक नॉलेज आपको आ गया तो power factor को समझने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी। तो यहाँ पर हम लोग डिस्कस करेंगे power factor के बारे में, लेकिन उसके पहले हम लोग थोड़ा सा बेसिक बातें करेंगे phasor diagram के बारे में। तो यहाँ पर टॉपिक का आ, सबसे पहले जो नाम है उसका नाम ही है phasor diagram. Phasor diagram जो वर्ड आया है वो वर्ड फेज़ से आया है और फेज़ का मतलब होता है एंगल। ठीक है, फेज़ का मतलब होता है एंगल। किसी भी वेव में वोल्टेज की हो चाहे करंट की हो, उसमें जो भी एंगल होता है वो किस तरह से हम उसका phasor diagram किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, वो सारी की सारी चीज़ें हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर तीन तरह की इक्वेशंस लिखी हुई हैं। पहले हम लोग इस पर फोकस करते हैं, इस वाली इक्वेशन पर। ठीक है, तो पहले वाली इक्वेशन पे जब हम फोकस करेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है V बराबर V M sine omega T और I बराबर लिखा हुआ है I M sine omega T minus phi. तो यहाँ पर फाई क्या है? फाई एक एंगल है, फाई एक एंगल होगा जिसकी वैल्यू डिग्री में गिवन होगी न्यूमेरिकल्स में। तो यहाँ पर अभी हम इसको फाई मान रहे हैं। अब इन दोनों इक्वेशंस में देखिएगा डिफरेंस क्या है। दोनों इक्वेशंस में डिफरेंस सिर्फ इतना है कि यहाँ पर ऊपर वाली में सिर्फ ओमेगा टी लिखा हुआ है और यहाँ पर नीचे वाली इक्वेशन में लिखा हुआ है ओमेगा टी माइनस फाई। तो अगर हम बात करेंगे इस इन दोनों के बीच में कितने एंगल का फेज़ है, तो उस एंगल को हम लोग डिफाइन करेंगे फाई। ठीक है, दोनों के बीच में कितने एंगल का फेज़ डिफरेंस है तो वो हो जाएगा फाई, क्योंकि यहाँ पर ऊपर वाली जो इक्वेशन है उसमें सिर्फ और सिर्फ ओमेगा टी लिखा हुआ है और यहाँ पर लिखा हुआ है ओमेगा टी माइनस फाई। तो इन दोनों के बीच का जो एंगल आएगा फेज़ एंगल, वो जिसको फेज़ डिफरेंस भी बोलते हैं, उसको हम लोग बोलेंगे फाई। ठीक है, अब इसको हम लोग phasor diagram में कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो हमेशा याद रखिएगा, सबसे पहले कभी भी अगर आपको phasor diagram बनाना होता है तो सबसे पहले हम वोल्टेज को डिफाइन करते हैं। सबसे पहले हम वोल्टेज का फेज़र इस तरह से हम लोग बना लेंगे। यहाँ पर हॉरिजॉन्टल एक्सिस पर हमेशा इसको रेफरेंस मान के चलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले हम जब वोल्टेज का फेज़र बना लेंगे इस तरह से, तो अब हम करंट को इसके रिस्पेक्ट में डिफाइन करेंगे। अब एक चीज़ देखिए, जो करंट है वो वोल्टेज से किस तरह का एंगल डिनोट कर रही है, माइनस का फाई। यहाँ पर देखिएगा ऊपर वाली इक्वेशन में ओमेगा टी लिखा हुआ है और नीचे वाले में ओमेगा टी माइनस फाई लिखा हुआ है। यहाँ माइनस का मतलब ये होता है कि जो करंट होगी वो वोल्टेज से कितने एंगल पीछे चल रही होगी, इसको बोलते हैं फाई एंगल। ठीक है, फिर से एक बार मैं बता दे रहा हूँ। सबसे पहले आप देखिए करंट को, करंट देखिएगा यहाँ पर वोल्टेज के रिस्पेक्ट में कितना एंगल पीछे चल रही है, फाई एंगल। ये पीछे कैसे चल रही है, यहाँ पर जो एंगल है वो माइनस फाई यहाँ पर लिखा हुआ है। ये पहचान होती है कि करंट जो है वो वोल्टेज से पीछे चल रही है और कितने एंगल पीछे चल रही है, यही फाई एंगल पीछे चल रही है। इसी का देखिएगा जस्ट उल्टा केस, ये देखिएगा यहाँ पर V बराबर वोल्टेज की जो इक्वेशन लिखी हुई है वो है V M sine omega T और करंट की इक्वेशन है I M sine omega T plus phi लिखा हुआ है। देखिएगा पहले केस और दूसरे केस में क्या अंतर है, यहाँ पर ओमेगा टी माइनस फाई का इस्तेमाल किया हुआ है और यहाँ पर ओमेगा टी प्लस फाई का इस्तेमाल किया हुआ है। तो कभी भी अगर ओमेगा टी माइनस फाई कहीं पर भी लिखा होगा, इसका मतलब करंट जो है वो वोल्टेज से पीछे होगी, और कहीं पर भी अगर ओमेगा टी प्लस फाई लिखा होगा तो इसका मतलब करंट जो होगी वो वोल्टेज से आगे होगी। अब कितने एंगल आगे होगी, वो फाई से आगे होगी या पीछे होगी। ठीक है, तो देखिएगा यहाँ पर पहली वाली इक्वेशन में जो करंट है उसमें माइनस फाई लगा हुआ है, तो करंट जो है वो वोल्टेज से कितने एंगल पीछे चल रही है, फाई एंगल पीछे चल रही है। सेकेंड वाले केस में जो करंट है इसके आगे ओमेगा टी प्लस फाई लिखा हुआ है, प्लस फाई का मतलब करंट वोल्टेज से कितने एंगल आगे चल रही है, फाई एंगल आगे चल रही है। एक तीसरा केस भी होता है जिसमें कोई एंगल नहीं होता है, अगर V बराबर V M sine omega T और I बराबर I M sine omega T, मतलब दोनों ही इक्वेशंस में कोई भी एंगल नहीं होता है, तो इसको बोलते हैं केस ऑफ सेम फेज, मतलब वोल्टेज और करंट एक दूसरे के सेम फेज में होंगे, सेम फेज। ठीक है, मतलब इस तरह से अगर मैं वोल्टेज का वेक्टर इस तरह से बनाऊंगा तो इसी वेक्टर के ऊपर मैं करंट का वेक्टर बनाऊंगा। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर दोनों के बीच में कोई भी फेज एंगल नहीं है। ठीक, तो यहाँ पर एक बार फिर से मैं समराइज़ कराए दे रहा हूँ आपको कि अगर वोल्टेज देखिएगा तीनों ही केस में मैंने वोल्टेज की इक्वेशन क्या मानी हुई है, सेम मानी हुई है, तो वोल्टेज को हम इस तरह से यहाँ पर तीनों ही केसेस में इस तरह से हमने यहाँ पर रिप्रेजेंट कर दिया है वोल्टेज को। अब देखिएगा पहले वाले केस में करंट क्या है, करंट के आगे पहले के वोल्टेज के रिस्पेक्ट में ओमेगा टी माइनस फाई लगा हुआ है, तो माइनस फाई का मतलब करंट वोल्टेज से क्या होगी, पीछे होगी, कितना एंगल पीछे होगी, फाई एंगल पीछे होगी। सेकेंड वाले केस में करंट में ओमेगा टी प्लस फाई लगा हुआ है, तो करंट वोल्टेज से कितना आगे होगी, फाई, और यहाँ पर कुछ भी नहीं है, दोनों में सेम एंगल है, इसलिए करंट और वोल्टेज इस तरह से यहाँ पर सेम फेज में होंगे। ये रिप्रेजेंटेशन होता है phasor diagram का, ठीक है। अब यही ज, ये जो फाई है, ये फाई की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, ये 10 डिग्री भी हो सकती है, 20 डिग्री भी हो सकती है, 30 डिग्री भी हो सकती है, 90 डिग्री भी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है यहाँ पर फाई का वैल्यू। तो एक छोटा सा मैं न्यूमेरिकल डेटा यूज़ कर रहा हूँ और उसका phasor diagram आपको बना के दिखा रहा हूँ। सपोज that यहाँ पर वोल्टेज की इक्वेशन लिखी हुई है 5 साइन ओमेगा टी और करंट की इक्वेशन लिखी हुई है 10 sine omega t minus thirty. तो यहाँ पर सबसे पहले आप वोल्टेज का फेजर इस तरह से बना देंगे और अब देखिएगा करंट पे फोकस करिए। करंट जो है वो उसके आगे लगा हुआ है एंगल 30 डिग्री तो लिखा हुआ है, लेकिन माइनस का 30 डिग्री लिखा हुआ है, इसलिए करंट जो है वो वोल्टेज से कितने डिग्री पीछे होगी, 30 डिग्री पीछे होगी। सेम केस में अगर यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर जो करंट है उसके आगे लगा हुआ है प्लस का 30 डिग्री, तो यहाँ पर करंट जो होगी वो वोल्टेज से ये आई है, करंट जो है वो वोल्टेज से कितना डिग्री आगे होगी, 30 डिग्री आगे होगी। आपको समझ में आ रहा होगा इन दोनों में अंतर क्या है। यहाँ पर omega T minus thirty degree है और यहाँ पर ओमेगा टी प्लस का 30 डिग्री है। माइनस का 30 डिग्री होने की वजह से यहाँ पर करंट जो है, यहाँ पर करंट वोल्टेज से 30 डिग्री पीछे है और यहाँ पर प्लस का 30 डिग्री होने की वजह से जो करंट है वो वोल्टेज से 30 डिग्री आगे है। अब यहाँ पर तीसरे केस की बात करते हैं। तीसरे केस में कोई भी एंगल नहीं है तो यहाँ पर वोल्टेज और करंट सेम फेज में होंगे। इस तरह से यहाँ पर आप phasor diagram इजीली बना सकते हैं। इसका यूज़ होगा आगे power factor की जब मैं डेफिनेशन बताऊंगा, ठीक है। तो power factor की, power factor क्या होता है, power factor की बहुत सारी डेफिनेशंस होती हैं। तो power factor का सबसे बेसिक डेफिनेशन जो ये होती है, it is the cosine of angle between voltage and current in AC quantity. मतलब ये है किसी भी एसी क्वांटिटी में वोल्टेज और करंट के बीच का जो एंगल होता है, फाई से जिसको डिनोट करते हैं, उसी के आगे अगर हम कॉज लगा देंगे तो उसको हम लोग बोलते हैं power factor. देखिएगा power factor का जो शॉर्ट फॉर्म होता है उसको हम लोग पीएफ से डिनोट करते हैं। power factor का मतलब होता है पीएफ। और ये कैसे निकाला जाता है, इसमें कुछ नहीं करना है, वोल्टेज और करंट के बीच का जो भी एंगल है फाई, ठीक है, उसके आगे आपको लगा देना है क्या, कॉज लगा देना है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, power factor, ठीक है। अब जैसे कि मान लीजिए वोल्टेज और करंट के बीच का एंगल यहाँ पर कितना दिया हुआ है, 30 डिग्री दिया हुआ है, तो power factor कितना आ जाएगा, कॉस का 30 डिग्री आ जाएगा, यानी कि 0.866 आ जाएगा। अगर यहाँ पर वोल्टेज और करंट के बीच का एंगल 60 डिग्री दिया हुआ है तो यहाँ पर power factor कॉस का 60 डिग्री आ जाएगा, यानी कि आंसर आ जाएगा पॉइंट का 5। यानी कुल मिला के क्या करना है, आपको वोल्टेज और करंट के बीच का एंगल देखना है और उसके आगे क्या लगा देना है, कॉज लगा देना है, तो वही वैल्यू होगी power factor की। ये सबसे बेसिक डेफिनेशन है power factor की।
तो power factor कितने प्रकार का हो सकता है? power factor यहाँ पर तीन प्रकार का पॉसिबल है। एक तो lagging power factor हो सकता है, एक leading power factor हो सकता है और एक यूनिटी power factor हो सकता है। इसको हिंदी में लैगिंग को पश्चिगामी बोलते हैं, लीडिंग को अग्रगामी बोलते हैं, यूनिटी को यूनिटी बोलते हैं क्योंकि इसकी वैल्यू वन होती है। यूनिटी का मतलब वन। तो यहाँ पर तीन तरह के power factor पॉसिबल हैं, lagging power factor, leading power factor और यूनिटी power factor. यूनिटी का मतलब वन। तो ये कैसे बनते हैं इस तरह के power factor? याद रखिएगा, कभी भी जो lagging power factor होगा, lagging power factor, lagging power factor कब होगा? जब आपकी करंट पीछे होगी और वोल्टेज आगे होगा और उनके बीच में कुछ ना कुछ एंगल होगा फाइव, ठीक है। ये मैं phasor diagram से बना बता रहा हूँ, जैसे कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि phasor diagram कैसे बनता है। तो फेज़र, ये सारे के सारे ये मैंने phasor diagram आपको बना के दिखाए थे अभी थोड़ी देर पहले। तो पहले वाले केस में देखिएगा करंट जो है वो पीछे है, दूसरे वाले केस में करंट आगे है। तो करंट अगर कभी भी पीछे होगी तो power factor हमेशा लैग होगा। लैग का मतलब होता है पश्चिगामी, ठीक है। और अगर करंट कभी भी आगे होगी तो उसमें जो power factor होगा वो लीड होगा। लीड का मतलब होता है अग्रगामी। और वोल्टेज और करंट अगर एक साथ होंगे तो इसका power factor जो होगा उसकी वैल्यू वन के बराबर होगी। समझ में आ गया होगा, अभी थोड़ी देर पहले मैंने phasor diagram बनाया बताया था आपको। तो यहाँ पर भी वही चीज़ है, power factor लैगिंग, लीडिंग और यूनिटी है। ये देखिएगा फिर से मैंने उसी चीज़ को बनाया हुआ है। यहाँ पर देखिएगा करंट जो है वो क्या है, पीछे है, तो power factor हमारा क्या होगा, lagging power factor होगा। यहाँ पर करंट क्या है, आगे है, तो ये power factor लीडिंग होगा। यहाँ पर वोल्टेज और करंट एक सेम फेज में है तो power factor की वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, वन के बराबर हो जाएगी। अब एक चीज़ आपको याद रखनी है न्यूमेरिकल्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, अगर किसी भी सर्किट में इंडक्टर आ गया, अगर किसी भी सर्किट में इंडक्टर आ जाएगा तो वहाँ पर power factor हमेशा और हमेशा लैगिंग होगा, ठीक है। अगर किसी सर्किट में केवल और केवल कैपेसिटर आ जाएगा, मतलब कैपेसिटर के संग रजिस्टर भी हो सकता है, अगर सर्किट में कैपेसिटर है कहीं पर भी तो वहाँ पर power factor हमेशा कैसा होगा, leading power factor होगा। और सर्किट में केवल और केवल ओनली are, मतलब कहने का सिर्फ एक रजिस्टर लगा हुआ है अगर एक सर्किट में, तो वहाँ पर power factor कितना होगा, वन के बराबर होगा, जिसको बोलते हैं हम लोग यूनिटी power factor. अब power factor निकालने के लिए देखिएगा मैं कुछ डेटा आपको देता हूँ और power factor निकाल के दिखाता हूँ। जैसे कि मान लीजिए एक वोल्टेज की इक्वेशन यहाँ पर दी हुई है टेन साइन ओमेगा टी और करंट की इक्वेशन इस तरह से दी हुई है two sine omega T minus thirty degree. अभी मैंने आपको phasor diagram थोड़ी देर पहले बनाना सिखाया है। देखिएगा यहाँ पर सबसे पहले हम क्या कर लेते हैं, सबसे पहले वोल्टेज को ड्रॉ कर लेते हैं, उसके बाद हम करंट को ड्रॉ करते हैं वोल्टेज के रिस्पेक्ट में। तो यहाँ पर देखिएगा जो करंट है, करंट के आगे जो एंगल लगा हुआ है वो कितने डिग्री का लगा हुआ है, माइनस का थर्टी डिग्री लगा हुआ है। माइनस का थर्टी का मतलब हो गया करंट जो है वो वोल्टेज से क्या है, पीछे है। अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था। अब हमको क्या करना है power factor निकालने के लिए, वोल्टेज और करंट के बीच का एंगल देखना है कितना है, थर्टी, और उसके आगे क्या लगा देना है, कॉज लगा देना है। यही power factor की वैल्यू होगी। अब यहाँ पर लैग हमने कैसे कहा, अभी मैंने बताया था थोड़ी देर पहले कि ये कि कभी भी अगर करंट पीछे होगी और वोल्टेज आगे होगा तो वहाँ पर power factor क्या होगा, लैगिंग होगा। ठीक है, अब देखिए दूसरा डेटा यहाँ पर दिया हुआ है, वोल्टेज की वैल्यू दी हुई है फाइव साइन ओमेगा टी और करंट की वैल्यू दी हुई है इतनी। अब मैंने बताया था phasor diagram कैसे बनाना है, सबसे पहले आपको वोल्टेज ड्रॉ कर लेना है और करंट को उसके रिस्पेक्ट में बनाना है। देखिएगा करंट की जो इक्वेशन है उसमें एंगल प्लस का सिक्सटी डिग्री लगा हुआ है, प्लस का सिक्सटी डिग्री का मतलब करंट आगे होगी। और यहाँ पर power factor क्या होता है, power factor में कुछ नहीं करना होता है, वोल्टेज और करंट के बीच का एंगल देखना होता है और उसके आगे क्या लगा देना होता है, कॉज लगा देना होता है। तो आंसर यहाँ से आ जाएगा पॉइंट फाइव लीड। यहाँ पर लीड मैंने क्यों किया हुआ है, लीड इसलिए किया हुआ है क्योंकि करंट यहाँ पर क्या है, आगे है। और यहाँ पर लैग मैंने क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि यहाँ पर करंट क्या है, पीछे है। तो ये बहुत ही बेसिक चीज़ है, मैं एक बार फिर से आपको रिवाइज़ करा देता हूँ, लास्ट में बिल्कुल मैं रिवाइज़ करा दूंगा आपको। अब मैथमेटिकल डेफिनेशन क्या होती है किसी भी power factor की, ये अभी मैंने बताया था phasor diagram के थ्रू कि power factor क्या होता है। अब मैथमेटिकल डेफिनेशन क्या होती है power factor की, मैथमेटिकल डेफिनेशन ये होती है power factor बराबर होता है आर अपॉन जेड। आर क्या होता है, रेजिस्टेंस होता है, और जेड क्या होता है, इम्पीडेंस होता है। ये मैंने लास्ट लेक्चर में बताया था जेड के बारे में, जेड इम्पीडेंस होता है। अब एक चीज़ याद रखिएगा, कोई भी जैसे कि मान लीजिए आर एल सर्किट है, मैं निकाल के दिखा दे रहा हूँ कैसे मैथमेटिकली power factor निकाला जाता है। अब सपोज that आपके पास एक आर एल सर्किट है जिसमें मैंने एक एसी सप्लाई लगा रखी है। अब आर एल सर्किट का इम्पीडेंस कितना होगा, under root R square plus X L square, ये मैंने प्रीवियस लेक्चर में बताया हुआ था। वेयर एक्स एल बराबर क्या होता है, ओमेगा इंटू एल होता है। और power factor अगर आरसी सर्किट की मैं बात करूंगा तो आरसी सर्किट में भी power factor R upon Z, मतलब ये डेफिनेशन power factor की चेंज नहीं होगी, power factor हमेशा और हमेशा आर अपॉन जेड के बराबर ही होगा। ये मैथमेटिकली जब हम लोग निकालेंगे तो power factor बराबर होगा आर अपॉन जेड. ठीक है, तो यहाँ पर दो तरह के power factor हो सकते हैं, आर एल हो सकता है और एक तो लैगिंग हो सकता है और एक क्या हो सकता है, लीडिंग हो सकता है। अब मैंने बताया था कि अगर सर्किट में इंडक्टर लगा होगा तो लैगिंग होगा, अगर सर्किट में कैपेसिटर लगा होगा तो क्या होगा, leading power factor होगा। लेकिन इसका फॉर्मूला जो है power factor का आर अपॉन जेड, ये चेंज नहीं होगा। अब अगर आर एल सर्किट है तो जेड की वैल्यू होगी under root R square plus X L square, और अगर आपका आर सी सर्किट है तो यहाँ पर जेड की वैल्यू हो जाएगी under root R square plus X C square, where X C बराबर वन अपॉन ओमेगा सी और एक्स एल बराबर ओमेगा एल। ये मैंने लास्ट लेक्चर में बताया था। तो कुल मिला के आपको अगर मैथमेटिकली निकालना है power factor तो उसके लिए फॉर्मूला आपको लगाना पड़ेगा power factor बराबर आर अपॉन जेड।
अब एक न्यूमेरिकल मैं छोटा सा करके दिखा दे रहा हूँ आपको। जैसे कि मान लीजिए एक क्वेश्चन है जिसमें लिखा हुआ है कि रेजिस्टेंस की वैल्यू 8 ओम है, इंडक्टेंस की वैल्यू 19.1 मिली हेनरी है, इस connected across AC supply, power factor की वैल्यू पूछ रहा है और फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज दे रखा है। आपको अच्छी तरह से पता है कि power factor जो होता है वो किसके बराबर होता है। power factor जो होगा वो आर अपॉन जेड के बराबर होगा, कोई भी सर्किट होगा। अब आर अपॉन जेड के लिए आर की वैल्यू तो यहाँ पर गिवन है, ये देखिएगा आर की आर जब हम इसमें फॉर्मूले में रखेंगे तो आर की वैल्यू गिवन है, लेकिन जेड की वैल्यू गिवन नहीं है, तो जेड की वैल्यू हमको क्या करनी पड़ेगी, निकालनी पड़ेगी। अब सर्किट कैसा है, सर्किट आर एल है, आर एल है तो यहाँ पर जेड बराबर जो होता है वो कितना होता है आर एल सर्किट के लिए, आर एल सर्किट के लिए जेड बराबर होता है under root R square plus X L square, और एक्स एल बराबर होता है ओमेगा इंटू एल बराबर टू पाई एफ एल। तो यहाँ पर सारी वैल्यूज़ गिवन है, टू पाई एफ में एफ बराबर पचास रखेंगे और जो इंडक्टेंस की वैल्यू है वो 19.1 मिली हेनरी, मिली हेनरी मतलब ten to power minus three का मल्टीप्लिकेशन भी करना पड़ेगा। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो एक्सएल बराबर आ जाएगा सिक्स ओम। अब हम यहाँ पर इम्पीडेंस की वैल्यू निकालेंगे। इम्पीडेंस बराबर होता है under root R square plus XL square. R की वैल्यू है एट और एक्सएल की वैल्यू है सिक्स, तो इम्पीडेंस कितना आ जाएगा, टेन ओम आ जाएगा। अब power factor हमारा होता है आर अपॉन जेड, आर बराबर एट है और जेड की वैल्यू हमने निकाली है टेन, तो आंसर आ जाएगा पॉइंट एट। अब यहाँ पर लैग और लीड कैसे लिखा जाएगा, देखिएगा मैंने पहले बताया था अगर सर्किट में कहीं पर भी इंडक्टर लगा होगा तो आपको आंख बंद करके लिख देना है कि वहाँ पर power factor क्या होगा, lagging power factor होगा। ठीक है, अब अ, किसी भी सर्किट का power factor हाई होना चाहिए कि लो होना चाहिए, उसके बारे में मैं अभी थोड़ी देर बाद बता रहा हूँ। ठीक है, यहाँ पर लेकिन उसके पहले मैं एक बार फिर से आपको बता दूँ कि power factor निकालने के दो तरीके होते हैं, एक होता है phasor diagram के थ्रू और एक होता है मैथमेटिकली। दोनों मैंने यहाँ पर डिस्कस किए हुए हैं। अब किसी भी सिस्टम में अगर power factor लो होता है, power factor की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक होती है ये भी मैं आपको बता दूँ। power factor की जो वैल्यू होती है वो ज़ीरो से लेकर वन के बीच में होती है, इसके अलावा कोई भी power factor की वैल्यू नहीं होती है। power factor ज़ीरो से लेकर वन के बीच में कोई भी नंबर हो सकता है। अब power factor मैक्सिमम कितना हो सकता है? power factor मैक्सिमम हो सकता है वन। मिनिमम कितना हो सकता है power factor जो हो सकता है वो ज़ीरो। power factor किसी भी सिस्टम का जो होना चाहिए वो ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा का मतलब वन के नियर अबाउट होना चाहिए। वन के नियर अबाउट का मतलब हो सकता है पॉइंट नाइन नाइन हो, पॉइंट नाइन एट हो, पॉइंट नाइन सेवन हो, इस तरह से करके power factor हमेशा क्या होना चाहिए, हाई होना चाहिए किसी भी सिस्टम का। अगर किसी सिस्टम में power factor हमारा लो है तो इससे क्या-क्या प्रॉब्लम्स आएंगी अभी मैं बताता हूँ।
आप लोगों ने लास्ट टाइम पे फॉर्मूला पढ़ा था पी बराबर वी आई कॉस फाई होता है, तो कॉस फाई बराबर यहाँ से आ जाएगा पी अपॉन we आई। अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था कि जो कॉस फाई होता है वही क्या होता है, power factor होता है। तो power factor बराबर कॉस फाई बराबर पी अपॉन we आई आ जाएगा, यानी कि power factor और करंट के बीच में अगर मैं रिलेशन बताऊंगा तो power factor और करंट जो हो जाएगा वो आपस में इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएंगे। यानी कि अगर इसी चीज़ को मैं उल्टा करके लिख दूंगा इसी एक्सप्रेशन को, तो मैं क्या लिख सकता हूँ, I inversely proportional to power factor. अब देखिएगा इसमें प्रॉब्लम्स क्या क्या आ रही हैं। अगर कहीं पर भी power factor की वैल्यू लो होगी तो करंट की वैल्यू क्या होगी, हाई होगी। पावर, क्योंकि आ, आपका यहाँ पर व्युत्क्रमानुपाती है ना, ये यहाँ पर इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, जिसकी वजह से power factor अगर लो है तो करंट क्या होगी, हाई होगी। अगर करंट आपकी हाई है तो सिस्टम में आई स्क्वायर आर लॉसेस क्या हो जाएंगे, बढ़ जाएंगे। अब सिस्टम में अगर लॉसेस बढ़ रहे हैं तो सिस्टम की एफिशिएंसी क्या हो जाएगी, पुअर हो जाएगी। ठीक है, अब आ, एक बात सोचिए, सिस्टम में अगर power factor यहाँ पर, power factor यहाँ पर सिस्टम का क्या है, लो है, तो करंट क्या होगी यहाँ पर, हाई होगी। अब सपोज that एक आपने तार डिज़ाइन किया किसी पर्टिकुलर करंट को फ्लो कराने के लिए, अगर उस तार में उसकी रेटिंग से ज़्यादा करंट फ्लो होगी तो तार क्या हो जाएगा, बर्नआउट हो जाएगा। तो नॉर्मल सी बात है, यहाँ पर जब भी कभी करंट की वैल्यू बढ़ जाएगी power factor के लो होने की वजह से, तो हमको तार में इंसुलेशन क्या करना पड़ेगा, ज़्यादा लगाना पड़ेगा। जब इंसुलेशन हमारा ज़्यादा लगेगा तो हमारी कॉस्ट ऑफ एनर्जी क्या हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी। अब ये तो प्रॉब्लम्स होती हैं लो power factor की वजह से। power factor कैसे हम अचीव कर सकते हैं एक अच्छा, तो हमेशा याद रखिएगा जहाँ कहीं भी लोड लगा होगा उसके पैरेलल में हमेशा एक कैपेसिटर अगर हम लगा देते हैं तो वहाँ पर हमारा power factor मेंटेन हो जाता है। ठीक है, तो मैं एक बार फिर से आपको बता देता हूँ, स्टार्टिंग से रिवाइज़ करा देता हूँ। यहाँ पर सबसे पहले तो phasor diagram कैसे बनाते हैं। phasor diagram में आपको चेक करना है कि एंगल अगर माइनस फाइव है तो करंट क्या होगी, पीछे होगी। अगर एंगल प्लस फाइव है तो करंट यहाँ पर आगे होगी। अगर कोई एंगल नहीं है तो वोल्टेज और करंट सेम फेज में होंगे, पहली चीज़। दूसरी चीज़, power factor क्या होता है। power factor के लिए आपको वोल्टेज, ये पहला मेथड है, ये फर्स्ट मेथड है power factor निकालने का। फर्स्ट मेथड है, क्या मेथड कहता है कि वोल्टेज और करंट के बीच का आपको क्या देखना है, एंगल देखना है और उसमें क्या लगा देना है, कॉज लगा देना है। यही हमारा power factor होता है। और power factor तीन तरह के हो सकते हैं, लैगिंग हो सकता है, लीडिंग हो सकता है और यूनिटी। यूनिटी का मतलब होता है वन। अब यहाँ पर लैगिंग कब होगा, जब करंट क्या होगी, पीछे होगी। लीडिंग कब होगा, जब करंट आगे होगी। और यूनिटी का मतलब वन, जब वोल्टेज और करंट सेम फेज में होंगे।
उसके बाद मैंने बताया था, ये तो पहला मेथड है। अब दूसरा मेथड क्या है, ये मैथमेटिकल मेथड होता है। दूसरा मेथड होता है ये power factor निकालने का। power factor बराबर होता है आर अपॉन जेड, और जेड की वैल्यू मैंने लास्ट टर्न पे बताई थी। अगर आर एल सर्किट है तो जेड की value under root R square plus X L square होगी, अगर आर सी की होगा तो जेड की value under root R square plus X C square होगा। और उसके बाद मैंने यहाँ पर न्यूमेरिकल भी करवाया था। अगर सर्किट में एल लगा हुआ है कहीं पर power factor लैगिंग होगा, अगर कहीं सी लगा हुआ है तो power factor लीडिंग होगा। और power factor की वैल्यू जो होनी चाहिए वो हाई होनी चाहिए, और इसको मेंटेन करने के लिए हम हमेशा लोड में एक कैपेसिटर लगा देते हैं। ठीक है, होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए। Thank you so much for watching this video.